हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे channel Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, आज के video में हम डिस्कस करेंगे diploma में अगर आपकी स्पेशल बैक आती है तो उसकी मार्कशीट कैसी होती है। कई बार बच्चे पूछते हैं कि दो मार्कशीट मिलेंगी वो कैसी होंगी, किस तरह की होंगी, तो हम आपके लिए दोनों तरह की मार्कशीट जो है लेकर आए हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए, board of technical education UP ये लिखा है और ये 2021 का मार्कशीट है। अ, क्योंकि स्पेशल बैक के एग्ज़ाम इस साल के तो बच्चों ने दिए हैं अभी, तो इसलिए हमें पूरा एग्जाम्पल चाहिए था कि दोनों मार्कशीट हैं, तो इसलिए एक साल पीछे का ही एग्जाम्पल मिल सकता था यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिए, ये, उम, इंस्टीट्यूट ने मैंने हाइड कर दिया है। ब्रांच जो है वो ये 2 year diploma course in, um, modern office management and secretarial practice, ये ब्रांच एम ओ एम होती है और इसकी ये मार्कशीट है। इसमें यहाँ पर देखिए final year 2021 की ये मार्कशीट है, एग्ज़ाम हुआ और इसमें फिफ्थ सेकंड सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में ये मार्क्स हैं इनके। इसमें तो सारे में पास हैं, लेकिन जो ये फोर्थ सेमेस्टर इनका फाइनल सेमेस्टर था तो उसमें अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये यहाँ पे गड़बड़ हो गया है रिज़ल्ट, ठीक है ना। ये देखिए 15, 13, 12 और 9 इस तरह से, और एफ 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 लिखा हुआ है। एफ का मतलब फेल है इन सब्जेक्ट्स में। हालांकि और कई आपकी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की मार्कशीट में ऐसा नहीं लिखा रहता है, लेकिन यहाँ पर आकर के जो है फेल लिखा रहता है, एफ लिख देते हैं आगे। और नीचे यहाँ पर देखेंगे अगर आप ग्रैंड टोटल में जहाँ पर बना है तो 1765 में से 1126 और रिज़ल्ट जो है वो एलिजिबल फॉर बैक लिखा हुआ है। अब चूँकि इनका फाइनल सेमेस्टर था तो ये जो बैक आएगी ये ऑटोमेटिक जो है स्पेशल बैक बन जाएगी। इसके बाद फिर उन्होंने, अ, इन्होंने जो है वो अगले साल, मतलब उसी साल ये स्पेशल बैक का पेपर दिया। तो स्पेशल बैक में देखिए अब दो मार्कशीट कैसे बनती हैं। पहली तो वो उनके पास मिल गई बोर्ड से, ये भी ओरिजिनल बोर्ड की मार्कशीट है और ये भी मो-, बोर्ड की मार्कशीट है। अब इसमें देखिए यहाँ पे क्या लिखा है इन्होंने, अ, ये चीज़ बिल्कुल आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि ये चीज़ जो है वो आपके साथ होगी। स्पेशल बैक पेपर सबसे पहली बात तो लिखी है 2021, ठीक है ना, अलग मार्कशीट है और जिसमें इन्होंने पास किया ये स्पेशल बैक पेपर 2021 लिखा हुआ है। इसमें केवल उन्हीं चार सब्जेक्ट के मार्क्स होंगे जो कि आपके गड़बड़ हो गए थे, ठीक है ना। ये जैसे मान लिया सपोज़ ये चार सब्जेक्ट हैं तो इनके मार्क्स गड़बड़ थे, तो अब ये जो है इसमें इन मार्क्स ये अब आके इनके मार्क्स सही आ गए हैं और ये इसमें पास हो गई हैं। अब रिज़ल्ट में देखिए क्या लिखा जाएगा, रिज़ल्ट वही रहेगा 1765 में से 1126, मार्क्स आपके एडअप नहीं होंगे, यानी कि परसेंटेज वही रहेगी जो पहले थी, 1765 में से 1126 और यहाँ पर देखिए 1765 में से 1126। तो इस वजह से जो है मार्क्स ये वाले ऐड नहीं होंगे, परसेंटेज वही रहेगी और डिवीज़न इनकी जो है वो देखिए सेकंड डिवीज़न यहाँ पे बन गई है, ठीक है ना। हालांकि तब डिवीज़न नहीं लिखी थी जब इनका स्पेशल बैक थी, उसके बाद डिवीज़न, हालांकि मार्क्स नहीं बदलने थे, सेकंड डिवीज़न ऑटोमेटिकली फिक्स थी, लेकिन लिखा नहीं उसको।
लिखा यहाँ पे है, अब डिवीज़न सेकंड है और अब इनका diploma बनेगा। तो diploma जो है वो इनका आ, क्या बोलते हैं, यहाँ पर जो है नहीं बन सकता था। जब ये स्पेशल बैक जो है वो क्लियर हो जाएगा तब इनका diploma बनेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर ये चारों सब्जेक्ट एक साथ क्लियर ना हो पाते तो उसका भी सोल्यूशन ये है कि अगर इसमें से तीन सब्जेक्ट क्लियर हो जाते तो तीन के बारे में तो यहाँ पे लिखा रहता पास, चौथे में फिर फेल लिखा रहता और ये फिर नेक्स्ट स्पेशल बैक में जाते और नेक्स्ट स्पेशल बैक में फिर ये एग्ज़ाम उस अकेले सब्जेक्ट का देते और उस अकेले सब्जेक्ट की मार्कशीट फिर अलग आती, तो इनके पास तीन मार्कशीट हो जाती है इस तरह से। तो इसलिए जो है वो आप ये बिल्कुल ध्यान में रखें कि final year में जा कर के जो है वो थोड़ा सा संभल जाएँ ज़्यादा और इस तरह की जो है वो प्रॉब्लम्स ना आने पाएँ इस तरह। तो मुझे लगता है आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। video पसंद आया है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आ, मिलते हैं अब आपसे एक नेक्स्ट video में इस तरह के। धन्यवाद।